हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपका एग्जाम होने वाला है UPSSSC का वीडियो री एग्जाम, कि उसकी हम तैयारी कैसे करें, क्या रणनीति आपकी होनी चाहिए 2018 वाला, ठीक है, कैसे तैयारी करें, क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए और कौन-कौन सी आपको बुक्स पढ़नी है और साथ ही कितने घंटे पढ़ाई करें, क्या टाइम टेबल बनाएं, तो पूरी इस वीडियो में आपको बात करेंगे। अगर देखिए आप वीडियो एग्जाम की तैयारी करो तो इस वीडियो को एक बार जरूर देखें और साथ ही बात करेंगे कितना आपको टारगेट लेकर चलना है जिससे कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। सबसे पहले दोस्तों आपको पता होगा सिलेबस जो होता है वीडियो का वो आपका तीन भागों में डिवाइड होता है। सबसे पहला आपका होता है रीजनिंग, एक होता है आपका सामान्य हिंदी और दोस्तों एक होता है आपका सामान्य ज्ञान। अब देखिए दोस्तों जो आपका सिलेबस दे रखा है नोटिफिकेशन में, उसमें कहीं भी आपका टॉपिकों का जिक्र नहीं किया गया है कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसमें सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर हम बात करें रीजनिंग की, यहाँ से हर पार्ट से आपके 50-50 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, यानी टोटल आपके हो गए 150 क्वेश्चन, यानी कि 150 क्वेश्चन आपके हो गए। और जो एक क्वेश्चन है वो आपका 2 नंबर का रहने वाला है, यानी कि 300 मार्क्स का आपका पेपर हो गया। और साथ ही आपका जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो आपकी वन बाई टू, यानी कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव मार्किंग आपकी है। और टोटल आपके उन्नीस सौ तिरपन जो आपकी वैकेंसी है, उन्नीस सौ तिरपन, ठीक है, वीडियो एग्जाम में। तो यहाँ दोस्तों बात करें तो सबसे बात करता हूँ कितना आपको टारगेट लेकर चलना है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, अगर आप चाहते हो कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो, तो आप ये मांग चलिए कि आपको 105 से लेकर 110 क्वेश्चन के बीच का अपना टारगेट लेकर चलना पड़ेगा, यानी कह सकते हो कि 210 से लेकर 220 के बीच में, ठीक है, इतने नंबर आप लेके आओ, आप सेफ हो। देखो होने को इसे दो चार नंबर कम पे हो सकता है, लेकिन आपको अपना पूरा श्योरिटी होनी चाहिए, तो इतना आप अपना टारगेट लेकर चलें, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कैसे हम तैयारी करनी है। पहले हम बात करते हैं रीजनिंग की, कि हमको रीजनिंग की तैयारी कैसे करनी है। इसमें दोस्तों जो रीजनिंग आपकी पूछी जाती है वो तीन भागों में डिवाइड होती है। एक होती है आपकी वर्बल, एक होती है आपकी नॉन वर्बल और एक होती है आपकी लॉजिकल। तो दोस्तों इस एग्जाम जो वीडियो का एग्जाम है इसमें तीनों टाइप की रीजनिंग आपकी पूछी जाती है, वर्बल, नॉन वर्बल, साथ में आपकी लॉजिकल। और लास्ट टाइम जो पेपर आपका हुआ था उसमें दोस्तों आपको डीआई भी पूछा गया था रीजनिंग के अंदर। चार क्वेश्चन आपके डीआई थे और चार टाइप की आपकी डीआई पूछी गई थी। अगर हम बात करें वर्बल और डीआई की, तो यहाँ से लगभग तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में, और दस क्वेश्चन लगभग नॉन वर्बल से और लगभग दस क्वेश्चन आपका लॉजिकल से, तो यानी टोटल मिला के आपके पचास क्वेश्चन हो गए। अगर देखो तैयारी की बात किया दोस्तों, अगर मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आपको डेली दो घंटे रीजनिंग पढ़ना है, अगर आप चाहते हो एग्जाम निकालना है एग्जाम तक, उसमें क्या है एक घंटे पढ़ सकते हो वर्बल रीजनिंग और डीआई साथ में आप, और आधा घंटा आपका नॉन वर्बल और आधा घंटा पढ़ सकते हो आप लॉजिकल रीजनिंग। तो यानी टोटल आपके दो घंटे हो गए, ठीक है। और पढ़ना किस बुक से है, तो दोस्तों मार्केट में सबसे बेहतरीन जो बुक मुझे लगी है वो आपकी अरिहंत पब्लिकेशन की बुक है, मास्टर रीजनिंग। इससे आप पढ़ सकते हो। देखिए इस बुक का फ़ायदा क्या है आपका, वैसे मार्केट में बहुत सारी आपकी बुक हैं, इसका फ़ायदा दोस्तों ये जो आप लास्ट टाइम पेपर आपका दो हज़ार अठारह में हुआ था, जिस लेवल का पेपर पूछा गया था, वो सभी टाइप के क्वेश्चन आपके इस बुक में दे रखे हैं। तो यानी कि इस बुक को पढ़ने के बाद कहीं से भी कोई और बुक पढ़ने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी रीजनिंग के लिए। और साथ ही आपको याद होगा हमारे चैनल पर लगभग बारह तेरह चैप्टर ऐसे हैं जो रीजनिंग के ऑलरेडी आपको कंप्लीट करा दिए गए हैं। अब देखिए जब आपके एग्जाम डेट घोषित होगी तो उसके बाद दोबारा से आपके जो बाकी चैप्टर हैं वो भी हमारे चैनल पर आपको कंप्लीट करा दिए करा दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये बात होगी रीजनिंग की, इतना काम आपको करना है। फिर दूसरा आपका था सामान्य हिंदी। यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूं जो लास्ट टाइम पेपर आपका हुआ था पचास क्वेश्चन में से लगभग ये मान चलो आपका तीस पैंतीस जो चैप्टर हैं आपके उनसे क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। कैसे क्वेश्चन बने थे कि एक पर्यायवाची आ गया, एक विलोम शब्द, एक वाक्यांश, एक शब्द हो गया, दो मुहावरे, दो लोकोक्तियाँ, दो क्वेश्चन पत्र लेखन से, इस टाइप से आपके क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। यानी कि रीजनिंग में आपको बात, सॉरी सामान्य हिंदी में बात की जाए आपकी, एक रस हो गया आपका, एक छंद हो गया और एक अलंकार हो गया। इन तीन चैप्टर को छोड़कर बाकी सारा कुछ आपको पढ़ना है, क्योंकि इन तीन चैप्टर से क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। बाकी पूरी सामान्य हिंदी आपको पढ़नी है जिसमें तीस पैंतीस चैप्टर आपके होते हैं, ठीक है। थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, ज़्यादा नहीं है आपको, एक ही दो क्वेश्चन आपके लगभग हर टॉपिक से एग्जाम में पूछे गए थे, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आती आपकी, नॉर्मल हिंदी आपकी पूछी जाती है। तो यहाँ पर किस बुक से पढ़ना, देखिए बहुत लोग बोलते हैं आपको लूसेंट पढ़ो, ठीक है। तो देखिए लूसेंट में दिक्कत क्या है आपकी, देखिए तीन चैप्टर आपके लूसेंट में नहीं दे रखे हैं। कौन कौन से, एक आपका पत्र लेखन नहीं दे रखा है और एक आपका प्रशासनिक शब्दावली आती है जिसमें आपका हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेशन पूछता है और कुछ आपका इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेशन पूछा जाता है। ये तीन चैप्टर आपके इस बुक में नहीं मिलेंगे। अगर आप लूसेंट पढ़ते हो तो इन तीन चैप्टर किसी और बुक से आप पढ़ सकते हो या आप हरदेव बहारी पढ़ सकते हो, यानी जो भी बुक आपके पास हो उस बुक को आप पढ़ सकते हो, लेकिन अच्छे से आपको तैयारी करनी है। क्यों दोस्तों बहुत सारी बुक मार्केट, जैसे मार्केट देखिए तो हिंदी की बहुत सारी बुक हैं, लेकिन नाइन्टी परसेंट बुक उसमें ऐसी हैं जिसमें बहुत सारी मिस्टेक आपकी दे रखी हैं। जैसे आपके हरदेव बहारी हो गई, ठीक है, प्रसन्न पांडे हो गई। तो दोस्तों ये बुक आपकी ऐसी हैं कि इसमें जो मिस्टेक हैं आपकी ना के बराबर हैं, और बुक ऐसी है बहुत सारी इसमें बहुत मिस्टेक आपको देखने को मिलती हैं अशुद्धि वगैरह में, ठीक है। तो जो आपकी इच्छा है जिस बुक से आप पढ़ना चाहो उतना पढ़ सकते हो। और डेली लगभग मैं आपसे बोलूँगा आप डेढ़ घंटे पढ़ो हिंदी, ठीक है। जैसे आधा घंटा पढ़ लिया, जैसे आपने कुछ टॉपिक पढ़ लिया, जैसे आप मान लो आप, आप आज आपने काल पढ़ लिया, कारक पढ़ लिया, ठीक है, इस तरह पढ़ते रहो। और जो एक घंटा उसमें क्या करना है, जैसे तत्सम शब्द याद किया आपने, पर्यायवाची शब्द याद किए, विलोम शब्द, वाक्य शब्द, ये चीज़ें आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये बात होगी सामान्य हिंदी की। अगला दोस्तों आपका आता है सामान्य ज्ञान।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पर किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आपके एग्जाम बनते हैं। जैसे हम बात करें इतिहास की, तो इतिहास से आपके छः से सात क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं इतिहास से, ठीक है। और बात करें भूगोल की, तो भूगोल से भी आपके पाँच से छः क्वेश्चन आपके एग्जाम बनेंगे। फिर आपका आता है अर्थव्यवस्था। अगर बात की जाए अर्थव्यवस्था की तो यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन कम से कम आपके एग्जाम पूछे जाएंगे। फिर आपका आता है राजव्यवस्था, यानी कि संविधान कह सकते हो, तो चार पांच क्वेश्चन आपके संविधान से भी पूछे जाते हैं। उसके दोस्तों हम बात करें कंप्यूटर, तो लास्ट टाइम जो पेपर आपके हुए थे चार शिफ्टों में, हर शिफ्ट में आपके चार चार क्वेश्चन कंप्यूटर से आपके पूछे गए थे। फिर दोस्तों आपका कंप्यूटर के बाद आपका आता है यूपीजी के आता है। यहाँ पर मांग चलेगी यूपीजी के लगभग आपके आठ से दस क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आपके पूछे जाएंगे। फिर आपका आता है स्टेटिक जीके, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आपके बनेंगे एग्जाम में, ठीक है। जैसे प्रमुख वादक कौन सा पूछ लेगा आपका, बांसुरी वादक कौन है, इनमें से इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कि कौन से राज्य का नृत्य कौन सा है, इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं वो आपके स्टेट जीके में आ जाएंगे। फिर दोस्तों बात करें स्टेट जीके के बाद फिर आपका आता है करंट अफेयर। यहाँ भी लगा हुआ आपके मांग चलो आठ से दस क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से पूछे जाएंगे। लेकिन दोस्तों लास्ट टाइम क्या हुआ था आपका जो पेपर आपका हुआ था उसमें सामान्य विज्ञान से किसी भी शिफ्ट में कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं पूछा गया था। लेकिन दोस्तों इस बात की गारंटी नहीं कि इस बार क्वेश्चन आपका ना पूछा जाए, हो सकता है चार पांच क्वेश्चन आपके सामान्य विज्ञान से पूछ लिए जाएं, तो इसको छोड़कर तो आपको नहीं जाना है। अब बात करते हैं किस तरह से पढ़ना है, कौन सी बुक से आपको पढ़ना है। अगर दोस्तों हम बात करें इतिहास, भूगोल, अर्थव्यवस्था, संविधान, स्टेट जीके, ये जो पांच टॉपिक हैं आपके सब्जेक्ट हैं वो पढ़नी दोस्तों आपको लूसेंट जीके से पढ़ना है। लूसेंट जीके से पढ़ना है आपको, और कम से कम लूसेंट जीके को आपको तीन से चार बार कम से कम पढ़ना है। अब जब पढ़ना क्या है, जैसे मान लो आप इतिहास पढ़ने बैठोगे पहले पेज से तो आपको बोरिंग लगेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले पढ़ना है आपको आधुनिक इतिहास, फिर पढ़ना प्राचीन इतिहास, उसके बाद पढ़ना है आपको मध्यकालीन इतिहास, ठीक है। इस तरह से पढ़ना है। भूगोल बात करें पहले पढ़ना भारत का भूगोल, फिर पढ़ना आपको विश्व का भूगोल, तो दोनों से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर दोस्तों बात आती है कंप्यूटर की, तो यहाँ पर देखिए अगर मान लो आपने ट्रिपल सी पास किया ही होगा, अगर आपको पेपर देने जा रहे हो, अगर आपका कंप्यूटर ठीक ठाक है तो आपको कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर मान लो कंप्यूटर पर थोड़ा वीक हो आप, तो इसके दोस्तों एक बुक मार्केट में आती है अरिहंत पब्लिकेशन की, पतली सी बुक है, इसको आप पढ़ सकते हो। अगर इसको नहीं पढ़ना चाहते हो तो लूसेंट की बुक भी आती है, उसको भी चाहो तो आप पढ़ सकते हो, लेकिन दोनों ने एक बुक कोई सी आपको लेनी है, ठीक है। ये बात है कंप्यूटर की। और बात करें यूपीजी के दोस्तों, यहाँ पर देखिए अभी आपके एग्जाम में समय है, तो यहाँ पर बुक पढ़नी है आपको परीक्षा वाणी की, जो लास्ट टाइम अपडेट होकर परीक्षा वाणी आई है वो आपकी जुलाई अगस्त में आई है दो हज़ार बाईस में, तो उसको आप मार्केट से खरीद सकते हो, या आप एक साल पुरानी उसको पढ़ सकते हो। लेकिन अगर आपके पास चार पाँच साल पुरानी तो मैं आपसे बोलूँगा आप नई बुक खरीद लें, क्योंकि उसमें बहुत सारा अपडेट आपका हो चुका है, ठीक है, यूपीजी के में। फिर है आपका करंट अफेयर।
तो सामान्य विज्ञान देखिए आपको लूसेंट ही पढ़ना है, ठीक है। और जो बचता करंट अफेयर, इसमें क्या करना है आपको करंट अफेयर में आपको, तो देखिए दोस्तों आपको जुलाई 2022 के बाद का करंट अफेयर तैयार करना है, उससे पहले करंट अफेयर आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि जो आपका एग्जाम है मिनिमम आपका फरवरी मार्च के आसपास में होगा, उससे पहले एग्जाम आपका नहीं होगा। तो सात आठ महीने का आपका सफिशिएंट है एग्जाम से पहले, ठीक है। लेकिन जिस दिन आपका एग्जाम हो उससे बीस पच्चीस दिन पहले का आप करंट अफेयर छोड़ दीजिए। तो करंट अफेयर दोस्तों देखिए दोस्तों बहुत सारी मैगजीन आपकी मार्केट में आती है, चाहो तो आप घटनासार पढ़ सकते हो। मैं आपसे बोलूँगा तीन महीने में आपकी आती है घटना घटनासार, ठीक है, उसको आप पढ़ें घटनासार को। और साथ ही जब आपका एग्जाम हो उससे पहले घटना चक्र आपकी आ जाएगी हो सकता है मार्केट में, तो उसको भी आप ले सकते हो, पूरा उसमें एक साल का लगभग हो जाएगा, ठीक है। अगर आप करंट अफेयर कुछ नहीं पढ़ना चाहते दोस्तों, जब आपका एग्जाम होगा तो मैं आपको बोलता हूँ एग्जाम से लगभग पंद्रह बीस दिन पहले तो हम हमारे द्वारा आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी करंट अफेयर की, जो आपकी लगभग पचास पेज की होगी। इसमें पूरे पिछले सात आठ महीने का पूरा करंट अफेयर जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है वो इसमें कवर करा दिया जाएगा, तो इसको भी चाहो तो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये बात इतनी होगी। और दोस्तों यहाँ पूरी जानकारी दे दी क्या क्या आपको पढ़ना है। अब देखिए बात करें सामान्य ज्ञान की, तो कम से कम दोस्तों ये मांग चलिए आपको तीन साढ़े तीन घंटे कम से कम पढ़ना सामान्य सामान्य ज्ञान। जैसे मान लो आप आधा घंटा करंट अफेयर पढ़ सकते हो डेली, ठीक है, आधा घंटा पढ़ सकते हो आप यूपीजी के, एक घंटा हो गया, और बचा आपका दो ढाई घंटे, उसमें आप लूसेंट पढ़ सकते हो, लूसेंट दो घंटे के आसपास। तो इस तरह से पूरा आपका लगभग सात घंटे का स्टडी प्लान हो गया है, जिसमें साढ़े तीन घंटे आपका जीएस हो, जी के जीएस हो गया, ठीक है, डेढ़ घंटे आपका हिंदी हो गया, पाँच घंटे, और दो घंटे आपका हो गया रीजनिंग। यानी सात घंटे की आपको लगातार स्टडी करनी है। अगर इतना आपने पढ़ लिया तीन बच्चे को तीन महीने में लगभग, तो यानी नब्बे दिन, नब्बे गुणा सात, छः सौ तीस घंटे। यानी दोस्तों इतना टाइम जो आपका सफिशिएंट है आपका वीडियो के एग्जाम निकालने के लिए, ठीक है। और वो मैंने बता दिया कि आपको लगभग 105 से लेकर 110 क्वेश्चन का टारगेट लेकर चलना है अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको देनी थी। अगर कोई आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। और दोस्तों एक चीज़ बताना चाहूँगा, देखिए बहुत जल्दी हमारे चैनल पर आपके लिए टेस्ट सीरीज शुरू की जाएगी जीएस की। यहाँ पर क्या होगा, जितने भी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम बन सकते हैं वो सभी आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में आपको सॉल्व कराए जाएंगे विद एक्सप्लेन, ठीक है। तो उस सीरीज को देखना जाना भूलें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग.